मंत्रों को पढ़ने का उत्कृष्ट तरीका क्या है ताकि उससे मैक्सिमम लाभ उठाया जा सके? इसका तरीका बताया है astro arun pandit जी ने, जरा ध्यान से सुनिएगा।
सारे मंत्र ये माना जाता है, चाहे सावण मंत्र हो चाहे सात्विक मंत्र हो, ये भगवान शिव के डमरू से निकले हैं।
हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है।
भगवान शिव ने, आदि योगी ने डमरू बजाया तो ये मंत्र निकले।
हम्म।
मंत्रों को अगर आपको सही तरह से पढ़ना आ गया तो आपको बहुत लाभ होता है।
हम्म, हम्म।
अब जैसे कि एक कॉमन सी गलती, हमें ना पता नहीं किस बात की जल्दी है, ओम नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय, ये मंत्र पढ़ रहे हैं, ये मंत्र पढ़ना नहीं है, ये ड्रामेबाजी है।
हम्म। हम्म।
आपको अगर मंत्र पढ़ना है कभी भी, मैं अक्सर कहता हूँ जितना शांत स्वर में आप पढ़ेंगे उतना आपको लाभ होगा। ठीक है, ओम नमः शिवाय, ये एक रिदम है।
ओके।
जब आप इस तरह से मंत्र बलते पढ़ते हैं तो इसका लाभ होता है आपको, इंस्टेंट दस मिनट में लाभ दिखाई देता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, दिमाग तुरंत काम हो जाता है।
हम्म।
अब मंत्र हैं क्या? अधिकांश जो मंत्र हैं जो ज्योतिष में यूज होते हैं वो एक डाइटी की प्रार्थना है।
ओके।
जैसे आपसे आपके पिताजी बड़े नाराज हो गए, पापा माफ कर दो, गलती हो गई, दोबारा नहीं करेंगे।
हम्म।
आप अगर यही याचना बार बार करोगे तो पिताजी माफ़ी कर देंगे। ठीक है, तो ऐसे ही याचना है, सूर्यदेव से हो, चाहे शनिदेव से हो, चाहे बृहस्पति से हो, कि हमें आपका, हम आपका ही अंश है, हमको माफ़ करिए।
हम्म। हम्म।
ठीक है, और मंत्रों में जो वाइब्रेशन होती है, जब आपका गला और आपके लिप्स वाइब्रेट करते हैं ना, तो असर भी करता है।
हम्म।
ठीक है, अब मंत्र कई तरह के हैं, महामृत्युंजय मंत्र की क्या महिमा है आप जानते ही हो। ठीक है, और एक छोटे-छोटे मंत्र हैं, ओम नमः शिवाय।
हम्म। हम्म।
जैसे अभी एक बड़ा अच्छा याद आया, कोई भी व्यक्ति जिसको धन की समस्या हो रही है, मनी की प्रॉब्लम हो रही है, तो माँ लक्ष्मी का एक अक्षर का मंत्र है श्रीम।
हम्म।
आप ये मंत्र रोज नॉर्थ की तरफ फेस करके पढ़ने लग जाओ, बीस पच्चीस दिनों में कुछ ना कुछ आपको जरूर लाभ दिखाई देगा। पहला। दूसरा, ऐसे ही लक्ष्मी सूर्य मंत्र है, ओम श्रीम सूर्याय नमः। ये आप जब सूर्य भगवान को जल चढ़ाओ रोज सुबह, तो रोज ग्यारह बार पढ़ो, बीस पच्चीस दिन बाद कमेंट करने आ जाना वापस इसी वीडियो पे।
उससे क्या होगा?
सूर्य गाय, सूर्य लक्ष्मी मंत्र पढ़कर जब आप सूर्य भगवान को जल चढ़ाते हो, सबसे पहला तो आपका डिसिप्लिन बनता है।
हम्म। ओके।
और एक चीज़ अगर ये डिसिप्लिन बन जाए किसी के जीवन में ना, तो बहुत बड़ी बात है।
हम्म।
क्योंकि सबसे पहले तो आप आठ बजे के बाद चढ़ा नहीं सकते, आपको छः से आठ बजे के बीच ही चढ़ाना है।
हम्म।
चढ़ाने से पहले नहाना पड़ेगा सुबह, ठीक है, चढ़ाने से पहले आपको नहाना पड़ेगा।
सुबह। हम्म। हम्म।
सूर्य की किरणों में विटामिन डी हम सबको पता है, ठीक है। तो कोई भी व्यक्ति जो सुबह उठ रहा है, नहा रहा है, सूर्य भगवान को जल चढ़ा रहा है, और उसके बाद सूर्य की किरणों से विटामिन डी यानी उसकी हेल्थ भी ठीक हो रही है, वो क्यों नहीं आगे बढ़ेगा?
हम्म।
कंपैरिजन तो जो बारह एक बजे उठ रहे हैं, कुछ भी कभी भी कर रहे हैं, तो एक काम में डिसिप्लिन तो बनना है एटलीस्ट आपका। यही लॉजिक था सूर्य को जल चढ़ाने के पीछे, यही लॉजिक, इसीलिए सबको कहा जाता है कि सूर्य को जल चढ़ाइए आप।
ओके। हम्म।
और जब आप सूर्य लक्ष्मी मंत्र का जाप करते हैं तो चेहरे पे एक तेज आता है, चेहरे पे एक चमक आती है।
हम्म।
सूर्य कॉन्फिडेंस का कारक है, तो जिनको बहुत डर लगता है कि अपनी बात कह नहीं पाते, उनको ये काम जरूर, ये उपाय ज़रूर करना चाहिए।
हम्म।
तो दो उपाय मैंने आपको बताए, एक माँ लक्ष्मी का एक अक्षर का मंत्र श्री बहुत पावरफुल है, करके देखो, फिर रिजल्ट बोलेगा, मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।